दोस्तों, Garbh me Shishu का vikas step by step होता है, यानी कि चरणबद्ध तरीके से Garbh me Shishu का vikas पूरे नौ महीने तक होता रहता है। तो Garbh me Shishu को विकसित होने के लिए ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो ऐसे में Shishu saans kese leta hai, ये सवाल बहुत बड़ा है और काफ़ी अचरज भरा भी है कि क्या Garbh me Shishu अपने आप ही सांस लेने लग जाता है? कैसे Garbh me Shishu saans leta hai, क्योंकि Garbh me Shishu एक एमनियोटिक फ्लूइड की थैली में होता है। तो ऐसे में Shishu saans किस तरीके से लेता है, उसे ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है, तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको यही बताने वाली हूँ। ये जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं पूजा स्वागत करती हूँ आपका अपने इस channel pregnancy tips and information में इस नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया कि Garbh me Shishu को विकसित होने के लिए ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और जब तक Shishu गर्भ में होता है पूरे नौ महीने तक, तब तक वो सांस भी नहीं ले पाता है। जन्म होने के ठीक बाद ही Shishu saans लेना शुरू करता है। तो ऐसे में Garbh me Shishu jivit kese rhta hai? तो क्या Garbh me Shishu saans नहीं लेता है? अगर Garbh me Shishu saans नहीं लेता है तो उसका vikas कैसे हो रहा होता है, उसे ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है? तो दोस्तों, ऑक्सीजन की बात आते ही सबसे पहले फेफड़ों की बात समझ में आती है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले तो Garbh me Shishu ke Fefdon की बात कर लेते हैं कि वो किस तरीके से विकसित होते हैं। प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर से ही Garbh me Shishu ke Fefde banna शुरू हो जाते हैं और थ्रू आउट प्रेगनेंसी यानी कि पूरी प्रेगनेंसी के दौरान Shishu ke Fefdon का vikas लगातार बना रहता है। तो प्रेगनेंसी के तीसरी तिमाही तक भी Shishu ke Fefde बनते रहते हैं, विकसित होते रहते हैं। दोस्तों, जब फेफड़े बनते हैं तो उस दौरान Shishu ke Fefdon के बीच में छोटी-छोटी थैलियां बनती हैं जिन्हें कि एवियोली कहा जाता है। इन एवियोली का बनना दोस्तों प्रेगनेंसी के चौबीस से लेकर छत्तीसवें हफ्ते तक भी जारी रहता है, यानी कि प्रेगनेंसी के आठवें महीने लगने तक भी ये एवियोली पूर्ण रूप से नहीं बनी होती है। नौवें महीने तक वैसे पूर्ण रूप से विकसित हो जाती है, लेकिन अगर ये पूर्ण रूप से विकसित नहीं होती है तो जन्म लेने के बाद भी Shishu को सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। तो इसी वजह से दोस्तों Garbh me Shishu saans नहीं ले पाता है, क्योंकि उसके फेफड़े उस दौरान बन रहे होते हैं, उनका vikas चल रहा होता है। तो आपको बता दूं दोस्तों कि इस दौरान Garbh me Shishu अपनी माँ के द्वारा ही सांस लेता है। जी हाँ दोस्तों, Garbh me Shishu अपनी माँ से garbhnaal के थ्रू जुड़ा होता है। ये जो garbhnaal होती है, जिसे कि umbilical cord भी कहा जाता है, ये प्रेगनेंसी के पांचवें से लेकर छठवें हफ्ते तक विकसित हो जाती है और इसी के थ्रू बच्चे को ऑक्सीजन मिलता रहता है। तो Garbh me Shishu को मिलने वाले ऑक्सीजन युक्त रक्त की आपूर्ति के थ्रू ही ऑक्सीजन मिलती है और इसी ऑक्सीजन से Garbh me Shishu का vikas होता है। तो ये थी जानकारी दोस्तों। अगर अभी भी आपके मन में कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है, तो आप डायरेक्ट मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकती है या फिर आप मुझे कमेंट के माध्यम से भी सवाल कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे channel pregnancy tips and information में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thanks for watching दोस्तों, फिर मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy.